दोस्तों इसमें कोई दोराय नहीं कि सिर्फ बच्चों को ही डॉल्स में दिल्चस्पी होती है लेकिन आज हम आपके लिए पांच ऐसे वीडियो लेकर आए हैं जिनको देखने के बाद आपके दिल्चस्पी भी डॉल्स में बढ़ने वाली है क्योंकि ये है 5 ऐसे वीडियो जिन में बेजान डॉल्स को हिलते डुलते और यहां तक की चलते हुए रिकॉर्ड किया गया लेकिन उससे पहले ऐसे ही दिल्चस्प वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल री रिसर्च को सब्सक्राइब करें और इस घंटे के निशान को जरूर दबाएं इस वीडियो में एक पांच साल की बच्ची अपनी डॉल्स के साथ खेल रही है लेकिन तबी एक जटके से बाई तरफ की डॉल उस लड़की की तरफ गरधन घुमा ले दी है यह देखकर छोटी बच्ची बुरे तरह से डर कर इस डॉल को छोड देती है स्पेन देश में सर्दियों के दौरान एक यंग कपल को अपने स्टोर रूम में तकरीबन 100 साल पुरानी डॉल मिली जिससे कभी उनके दादा जी खेला करते थे जल्द ही इस कपल ने नोटिस किया कि यह डॉल रात को हिलने लगती है जिसके बाद उन्होंने एक हफ़ते के लिए इस डॉल को कैमेरे के सामने रख दिया और फिर एक रात डॉल की कुछ मोमेंट रिकॉर्ड हो गई इसके यह मोमेंट काफी सलो थी इस वीडियो को फास्ट करने के बाद ही इसकी यह हरकत दिखाई दी इसके हरकतों से ऐसा लग रहा था कि जैसे यह डॉल नाच रही थी कप्स टेकिंग एक काफी नया और अनोखा स्पोर्ट है जिसमें व्यक्ति कागस के बने कप्स को जल्द से जल्द एक दूसरे के उपर रख कर पिरामिट जैसा आकार देते हैं इसमें हातों की फूर्ति काफी माइने रखती है इस अगले वीडियो में एक लड़की यही खेल दिखा रही है लेकिन इस वीडियो में चौका देने वाले चीज उसके हातों की फूर्ति नहीं बलकि इसके पीछे रखी डॉल है जो की खेल चुरू होते ही उठ खड़ी हुई जैसे कि उसे यह खेल देखना हो इस वीडियो में एक जवान लड़की अपने बच्पन की एक पुरानी डॉल दिखा रही है जो की उसे उसके पांच में बच्रडे पर मिली थी पर तभी यह डॉल उस लड़की को देखने लगती है पिछले कुछ सालों में इंटरनेट पर ऐसे कई वीडियो अपलोड किये गए जिन में डॉल्स को हिलते डुलते रिकॉर्ड किया गया है लेकिन कोई भी डॉल इस डॉल की तरह चलते हुए रिकॉर्ड नहीं की गई 2016 में ये वीडियो रेशिया की एक महिला ने फेस्बुक पर अपलोड किया था इस महिला का कहना है कि जब वो इस डॉल को हाथ में थामती है तो ये डॉल अपने आप चलने लगती है और कोई अन्य वक्ती इसका हाथ पकड़ता है तो ये एक इंच भी आगे नहीं खिसकती है दोस्तों इन वीडियो में कितने सच्चाई लगती है हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही हमारे इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल री विसर्ज को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले धन्यवाद